इस वीडियो में बताने वाला हूँ इंस्टाग्राम की पांच ऐसी सेटिंग्स इंस्टाग्राम ग्रोथ के लिए पांच जेन्युइन टिप्स जो तुम्हें इंस्टाग्राम पे कम टाइम में वायरल होने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेंगी। तो वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। Tip number one, post three carousel post and four reels every week. Instagram पे ग्रो करने के लिए डेली पोस्ट करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। For example if you are a fashion influencer तो कुछ इस तरह की पोस्ट, और ट्रैवलर हो तो कुछ इस तरह की, और अगर तुम एक कुक हो तो कुछ इस टाइप के कराउजल पोस्ट डाल के you can grab the attention. और रील्स में ट्रेंडिंग टॉपिक और अपनी एक यूनिक आइडेंटिटी के साथ तुम अपनी ग्रोथ को लंबे टाइम तक सस्टेन कर सकते हो। एंड डेली पोस्ट करना इसलिए भी इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि इंस्टाग्राम के पास यूट्यूब की तरह प्रॉपर सर्च इंजन नहीं होता। तुम यूट्यूब पे पाँच साल पुराना कंटेंट भी सर्च करके देख सकते हो और इंस्टाग्राम पे पुराना कंटेंट दूर दूर तक नहीं दिखता। Number two, shout out and collaboration. तुमने इंस्टाग्राम पे ये तो ज़रूर देखा होगा एंड कई बार दोनों अकाउंट्स को चेक भी किया होगा। यही फ़ायदा होता है कोलेब्रेशन का। इससे एक अकाउंट के व्यूज़ दूसरे अकाउंट पे और दूसरे अकाउंट के व्यूज़ पहले अकाउंट पे चले जाते हैं, यानी कि सौ व्यूज़ इस अकाउंट पे और सौ व्यूज़ उस अकाउंट, तो दोनों के मिला के होते हैं दो सौ व्यूज़। ये करके दोनों पार्टी से एक वाइड ऑडियंस को टारगेट करके अपनी इंस्टाग्राम ग्रोथ को मैक्सिमाइज कर सकती हैं। Tip number three, don't upload reels daily. हाँ, मैं वही हूँ जिसने बोला था अगर तुम डेली रील्स अपलोड करोगे तो you will stuck. इसके मेनली दो रीज़न है। इंस्टाग्राम पे कोई भी रील को अच्छे से परफॉर्म करने के लिए मिनिमम दो से तीन दिन का टाइम चाहिए होता है और वो टाइम तुम्हें अपनी रील्स को देना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा रील्स अपलोड करके मेस क्रिएट नहीं करना है। Reason number two, daily reels upload करने के चक्कर में शायद तुम यूनिक और क्वालिटी कंटेंट ना बना पाओ। So take your time and provide more value to your audience. और तुम ऑल्टरनेटिव डेज पे रील्स अपलोड कर सकते हो और बाकी के दिन कंसिस्टेंसी के लिए तुम्हें कराउजल पोस्ट अपलोड करने पड़ेंगे। टिप नंबर फोर, अगर तुम एक ब्लॉगर हो तो वायरल जाने के लिए यूज this hacks. ऐसी जगहों को विजिट करो जो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा फेमस हो या फिर बहुत सारे लोगों का ड्रीम हो। नंबर टू, अपने व्लॉग में कुछ बहुत ज़्यादा महंगा खरीदना या फिर कुछ बहुत ज़्यादा सस्ता खरीद के उसको बहुत ज़्यादा महंगा बेचना और लोगों का फनी और टॉक्सिक रिएक्शन देखना। नंबर थ्री, तुम जिसके साथ वीडियो बना रहे हो या तो वो बहुत ज़्यादा फेमस या तो बहुत ज़्यादा स्मार्ट या फिर बहुत ज़्यादा बकचोद इंसान होना चाहिए। और अगर कोई बकचोद इंसान नहीं है तो बकचोदी तो तुम भी कर सकते हो। Tip number five, make relatable content और सिंप्लीफाई कॉम्प्लिकेटेड थिंग्स। आज के टाइम पे इंस्टाग्राम शेयर्स को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है एंड ये बात तो तुम्हें भी पता होगी कि रिलेटेबल कंटेंट सबसे ज़्यादा शेयर किया जाता है।
एंड अगर तुम अपनी ऑडियंस को वैल्यू प्रोवाइड करना चाहते हो तो simplify complicated things like finally edits. ये बंदे ने रील्स के साथ उसका टाइमलाइन शेयर करके Video Editing को थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दिया एंड मौके का फ़ायदा उठा के भाई ग्रो भी हो गया। और ऐसे ही अपनी नीश में कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों को सिंप्लीफाई करके तुम इंस्टाग्राम पे एक्सपोनेंशियली ग्रो कर सकते हो। तो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर तुम्हें ये वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी और अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।